Hello and welcome to loveneeshsirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की आकलन कार्यपत्रक नंबर छः जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है सामाजिक विज्ञान से। और इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें पहले चार प्रश्नों के तो सही उत्तर पर जो उसके आगे गोला दे रखा है उसको काला करना है और बाकी के लिखने वाले प्रश्न हैं उन्हें करना है और ये 20 अंकों का प्रश्न पत्र है। तो चलिए जल्दी से शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो पहला प्रश्न है कि हड़प्पा के लोग निम्नलिखित में से किस राज्य से तांबा आयात करते थे यानी खरीदते थे? राजस्थान, केरल, पंजाब या फिर बिहार? सही उत्तर है राजस्थान। तो आपने इस तरह से गोले को काला करना है। फिर प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित में से लोथल शहर किस राज्य में स्थित था? पंजाब, हरियाणा, राजस्थान या गुजरात? सही उत्तर है गुजरात। फिर है प्रश्न तीन, निम्नलिखित में से मोहनजोदड़ो शहर के पास कौन सी नदी स्थित थी? रावी, चेनाब, झेलम या सिंधु? सही उत्तर है सिंधु नदी, तभी तो हम उसको सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहते हैं। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित में से किस देश से हड़प्पा के लोग टिन धातु का आयात करते थे यानी कि टिन धातु खरीदते थे? चीन, ओमान, ईरान या अफ्रीका? सही उत्तर है ओमान। ये तो हमने किया भी था ना। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर पांच। प्रश्न नंबर पांच है, हड़प्पा सभ्यता के दो प्रमुख नगरों के नाम लिखिए। बहुत आसान है। तो वो हैं हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। ये दोनों हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख शहर हैं। उसके बाद है हड़प्पा सभ्यता के लोग बहुमूल्य पत्थरों का आयात कहाँ से करते थे? हड़प्पा के लोग अपने कीमती पत्थरों को प्राप्त करते थे कहाँ कहाँ से? सोना कर्नाटक से, टिन अफगानिस्तान से, कीमती पत्थर गुजरात से। फिर प्रश्न नंबर सात, अतीत को जानने के लिए किन्हीं दो स्रोतों के नाम लिखिए। देखिए अतीत को जानने के प्राथमिक और माध्यमिक दो स्रोत हैं, समाचार पत्र लेख, डायरी, उत्खनन यानी कि खुदाई। ठीक है। फिर है प्रश्न नंबर आठ, हड़प्पा सभ्यता में नगरों का विभाजन किस प्रकार था? देखिए हड़प्पा शहर में जो ऊपरी शहर था जिसे गढ़ कहा जाता था और निचले शहर यानी दो भागों में वो विभाजित किया गया था। और फिर है प्रश्न नंबर नौ, हड़प्पा सभ्यता में गांव के लोग आजीविका के लिए क्या करते थे? देखिए कृषि सिंधु लोगों के व्यवसाय का मुख्य स्रोत था। ठीक है। दूसरा, कुछ लोग शहर में विशेष भवनों की योजना बनाने और निर्माण में भी शामिल थे और पुरुष और महिला दोनों ने शिल्पकारों के रूप में काम किया तथा सभी प्रकार की चीजें बनाई। और प्रश्न नंबर दस, मोहनजोदाड़ो में मिले इस महान स्नानागार का वर्णन कीजिए। देखिए महान स्नानागार मोहनजोदाड़ो के गढ़ में पाई जाने वाली सबसे प्रभावशाली इमारत संरचना थी। यह एक स्विमिंग पूल के तरह आयताकार में थी और यह पकी हुई ईंटों से बना हुआ था। तो इस तरह से हमें प्रश्नों का उत्तर देना है। तो ये तो थी आज की वर्कशीट। मिलते हैं अगली वर्कशीट में, तब तक के लिए धन्यवाद।